हरिओम, आप लोगों का Maya Graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है photoshop में jpeg image के ऊपर जो भी टेक्स्ट है उस टेक्स्ट को आप कैसे रिमूव कर सकते हैं उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। अभी देखो एक इमेज लेता हूँ मैं, इधर क्या है एम्प्टी स्पेस पे माउस डबल क्लिक करो। अभी देखो इस इमेज को लेता हूँ। अभी इधर देखो कुछ टेक्स्ट मैंने टाइप किया है, remove text from the JPG image करके है। सो इस टेक्स्ट को मुझे रिमूव करना है। अभी देखो एफ सेवन प्रेस करता हूँ तो लेयर प्रॉपर्टीज आता है। अभी देखो ये क्या है, एक सिंगल लेयर्ड है इमेज। सो इसमें से मुझे क्या करना है, इस टेक्स्ट को रिमूव करना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर रेक्टेंगल टूल में आना है आपको। सो आके इधर क्या है, इस कॉर्नर से ऐसे ड्रैग करता हूँ मैं, इसको एक सिलेक्शन कर लिया मैंने। अभी क्या है, इस पोर्शन को थोड़ा जूम कर लेता हूँ मैं, कंट्रोल प्लस किया मैंने तो जूम हो गया। अभी इसको क्या है, स्पेस पर होल्ड करके थोड़ा साइड में लेता हूँ इसे। तो अभी देखो इस सिलेक्शन में क्या है, कुछ पोर्शन को मुझे माइनस भी करना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, कीबोर्ड में आल्ट को होल्ड करना है। आल्ट को होल्ड करने से क्या होता है, माइनस होता है। अभी इधर देखो ऐसे क्लिक करके ड्रैग करता हूँ मैं इतना पोर्शन, तो देखो इतना पोर्शन माइनस हो गया। अभी इसी तरह क्या है, इधर भी लेता हूँ मैं, सो इतना पोर्शन लेता हूँ तो इतना माइनस हो गया। सो इतना करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इधर सिलेक्ट में आता हूँ। सिलेक्ट में आके आपको क्या करना है, इधर कलर रेंज में आना है। सो कलर रेंज में आने के बाद अभी देखो कर्सर को अगर मैं बाहर की तरफ ऐसे लाता हूँ तो देखो अभी ये क्या है, आई ड्रॉपर टूल आ रहा है। अभी मैं क्या करता हूँ, इस टेक्स्ट के ऊपर लाके इसको क्या है क्लिक करता हूँ। क्लिक करने से वो रेंज इधर सेलेक्ट होता है। अगर समझो दूसरी जगह पे मैं क्लिक कर रहा हूँ तो देखो अभी दूसरा पोर्शन सेलेक्ट हो रहा है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, टेक्स्ट के ऊपर आके इधर क्या है क्लिक करता हूँ तो देखो अभी वाइट सेलेक्ट हुआ है। अभी ये जो रेंज है इसको थोड़ा कम कर लेता हूँ मैं। अभी इसमें क्या है, सिलेक्शन को एक्टिव रखा है मैंने, सो इसको क्या है और थोड़ा कम कर लेता हूँ। देखो अभी इसमें कौन सा भी बैकग्राउंड नहीं दिखना चाहिए आपको। सो थोड़ा इतना लिया मैंने। सो इतना लेने के बाद अभी इसको क्या है ओके बोलता हूँ मैं। सो ओके बोलने से देखो ये क्या है, ऐसे सिलेक्शन हो गया। अभी इसको थोड़ा और थोड़ा जूम करता हूँ, कंट्रोल प्लस करने से जूम हो रहा है। अभी देखो इस सिलेक्शन को मुझे क्या करना है, अभी एक्सपांड करना है। अभी देखो ये सिलेक्शन आपको दिख रहा है। सो इसको एक्सपांड करने के लिए अभी मैं क्या करता हूँ, सिलेक्ट में आके मॉडिफाई एक्सपांड करता हूँ। एक्सपांड में आके समझो अभी एक फाइव पिक्सल है, अभी समझो फाइव या सिक्स ऐसे कर लेता हूँ। अभी इसका इमेज का जो रेजोल्यूशन है वो थ्री हंड्रेड है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको सिक्स रखा है, रख के इसको एक्सपांड किया तो सिलेक्शन देखो ऐसे बाहर की तरफ आ गया। सो इतना लेने के बाद अभी आपको क्या करना है, इस सिलेक्शन को फेदर भी देना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, सिलेक्ट में आके मॉडिफाई इधर फेदर देता हूँ। फेदर क्या है, टू पिक्सल है, अभी के लिए टू पिक्सल ही रखता हूँ। रख के इसको ओके बोल दिया मैंने तो फेदर आ गया। अभी अभी इसको आपको क्या करना है, डिलीट करना है। डिलीट करने के बाद देखो अभी इधर क्या है, कंटेंट क्या है, इधर बैकग्राउंड कलर करके है। इसमें आता हूँ, इसमें आके आपको क्या करना है, इधर कंटेंट अवेयर करके है, इसको क्लिक करता हूँ। क्लिक करके आपको क्या है ओके बोलना है। सो देखो अभी ये क्या हो गया, अभी ये देखो ये फिल हो रहा है। सो इसमें अभी देखो अभी इस सिलेक्शन को कंट्रोल डी बोलता हूँ मैं।
अभी इसमें क्या है, एक मैक्सिमम रिजल्ट आ गया। अगर इसमें कहीं पे आपको कुछ ये लग रहा है तो आप क्या है क्लोनिंग हीलिंग टूल यूज़ करके उसको रिमूव भी कर सकते हैं आप। ये आपको समझ में आ गया। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।